नमस्कार आज हम एक पाविरानिक बेलिदान का स्तल देखने जारहा है उस्तल को कोटियोर कहा जाता है कोटियोर मंदिर केरल में कन्नोर के कोटियोर में स्तीद एक प्रमुख मंदिर है यह पुरिली मलाके कटन राजवंश के अधिंदा जिससे कट्योर नामपुलपती भी बात में कोट्योर बन गया कुट्योर में दो प्रकार का मंदर है एक को बावाली नदी के पच्चमे तडब उसे इकरी कुट्योर कहा जाता है दूसरे पूर्वी तडब उसे अकरी कुट्योर माना जाता है इसका दूसरा नाम है किर्केश्वरम मंदर अकरी कुट्योर आसरमम तदा एक्ण मंदर है जो केवल वाईशाह महोलसव के समेख उला जाता है असी एकर धने वन के बीच स्तीद है पवित्र मंदर यह बावाली नती है कुट्योर मंदर जिसे देशिन का काशी भी कहा जाता है कुट्योर वाईशाह महोलसव मलबार देश का सबसे बड़ा क्योहार कहा जा सकता है मल्याण महीने इडवं में चोदी नशत्र से लेकर मिदुनम में चित्र नशत्र तक मनाया जाता है वाइनाड गाव से मुदरेरी काव से तलवार लेकर अकरे कोटियोर आता है तो वैशाह महल सव शुर्यू पोता है हंदार मिल्ट से पहले और मगम के दिल दुपहर शीवेली के बाद महलाओं को अकरे कोटियोर मंदर में जाने की अनिमदी नहीं है साधारन दिन में एक डाई गंडा क्यू में देखना है फगवान को देखने के लिए तिर्योनम देवती अश्टमी और जोहनी नशत्र पर कोटियोर में प्रतेक पूजा है उस दिल लखबग तीन चार गंडे क्यू पर रखना है वैशाह उलसवं फारिश के मौसम में मनाया जाता है ऐसा मना जाता है जब उलसव मनाया जाता है तो बारिश होगी ये स्तान जहां बहगवान शीव स्वयम प्रकड हुए उस जगद को मनी तरह कहा जाता है उनकी पत्नी सदी देवी ने आत्मदा कर लिया जिसे अमारकल तरह कहा जाता है दो पवित्र स्तानों की परिक्रम करने के लिए मार्ग को तिरिवंचिरा कहा जाता है इसके उत्पति रेक्ट की दार्या से हुई जो सतियों पहले बहां बही दे सबी देवेदाओं की उपस्तिदु में पविराणी के एक्ण दश्यागम का आयोजन किया गया था इसलिए इस तान की यात्रा अत्यंद पवित्र मानी जाती है सदी देवी के पिता देख्षने भगवान शिव को चोड़कर सबी देवेदाओं को आमंदरित करते हुए एक एक्ण किया सदी देवी जो बिना बुलाए एक्ण स्तल पर पहुंच गये अपने पिता देश द्वारा अपने पदी शिव को दियेगे अपमान से दुखी होकर एक्ण की अग्णी में खुद गये जब बगवान शिव को सदी के बिलिदान के भारी में पता चला तो वो क्रोधित होकर अपने उल्जे हुए भालों को काट दिया और उन्हें समिन पर खड़क दिया इस प्रगार वीरबद्र प्रगट हुआ और दक्ष के एक्णी स्तल पर पहुंज कर उसका सिर्थ काट दिया हायभीत विष्णू ब्रह्मा ओर अन्य देवता कैलास की ओर दवडे उन्होंने शिव को शांत किया और उन्हें एक्णी दूशित परिणामों का अहसास कराया हगवान शिव की अनिमदी से ब्रह्माने दक्ष को पुनर्जन्म दिया और एक्णी पूर्या किया ये ओडपू कहा जाता है ओड़ा फूल वीरपद्र का दिशा का प्रदी है और गेरों के सामने प्रातना खच्च में और वाहनों पर लटकाए जाते हैं इसे समर्दी आते हैं इसलिए कोटियोर में जाने वाले हक्त ओडपू गर्द लेकर जाते हैं ये मंदर है इकरी कोटियोर बड़केश्वर्या मंदर प्राचिन काल से मंदर का सामानिय नाम है ये मंदर त्री चेर्यमना शेत्रमबी कहा जाता है ये मंदर मलबारदेवस्वं बोर्ड के विशेश स्रेणी का मंदर है ये मंदिर वाईशाह उलसव की 27 दिनों को चोड़कर पूरे साल खुला रखता है ये वीडियो आपको अच्छा लगातो सब्सक्राइब करना शेर करना और कमन डालना नई वीडियो लेकर तक नमस्कार फिर आयेंगे